Welcome ये न्यू वीडियो। इस वीडियो में जिस चैप्टर को डिस्कस करने वाले हैं वह चैप्टर है The Sound Of Music. यह चैप्टर क्लास 9th का बिहाइव बुक चैप्टर सेकेंड है। ये चैप्टर दो पार्ट में डिवाइड है, पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट वन में Evelyn Glennie की कहानी है, जबकि पार्ट टू में बिस्मिल्लाह खान की कहानी है। तो इस वीडियो में जिस कहानी को संक्षिप्त में समझने वाले हैं वो है Evelyn Glennie की कहानी। इस वीडियो में कहानी की समरी को बताई गई है, जिससे जितने भी चैप्टर से ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनते हैं वो सारे प्रश्न कवर हो जाए। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना है और जितने भी वर्ड को हाईलाइट किया गया है वो सबसे महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न वहाँ से बनाए जाते हैं। तो कहानी शुरू करते हैं। Part one, Evelyn Glennie listen to sound without hearing it, जिसे लिखा है डेबरा कावली ने। ये लेखक का भी नाम याद रखना है कि The Sound Of Music Part 1 किसने लिखा है, तो डेबरा क्वाली ने लिखा है। यहाँ से भी एक प्रश्न बनता है। तो शुरू करते हैं कहानी को। ये कहानी शुरू होती है एक अंडरग्राउंड रेलवे प्लेटफॉर्म से, जहाँ पर एक लड़की स्कॉटिश फार्म से रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक मतलब इन लंदन जा रही है। स्कॉटिश फार्म क्या होता है, तो लंदन में जहाँ पे कुटिया जैसा घर बनाकर लोग रहते हैं, जहाँ की स्थिति खराब होती है, जहाँ पे गरीब लोग या गरीब तब छोटे-छोटे तबके के लोग रहते हैं, उसको स्कॉटिश फार्म कहते हैं। तो वहाँ से एक लड़की royal academy of music in London मतलब वहाँ पे रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक जा रही है। उसकी उम्र सेवेंटीन ईयर्स ओल्ड है, सत्रह साल की वो लड़की है और वो वहाँ पे अकेली है और वो बहुत ही नर्वस है, एक्साइटेड है, मतलब उत्सुक भी है और थोड़ी सी डरी डरी भी है। और उ-, उसकी सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो डीफ है। डीफ है का मतलब वो बहरी है, वो सुन नहीं सकती है, तो लेकिन वो फील कर सकती है वाइब्रेशन को ऑफ the approaching train, मतलब जो वहाँ से ट्रेन आ रही होती है उस ट्रेन के वाइब्रेशन को वो फील कर, करती है कि हाँ, उसे पहले ही एहसास होता है कि ट्रेन आ रही है, वो बिल्कुल नहीं सुन रही है। तो एक लड़की जो अकेली है स्कॉटिश फार्म से रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक जा रही है, वो सत्रह साल की है और वो काफ़ी नर्वस एक्साइटेड है। तो कौन है ये लड़की और क-, और ये स्कॉटिश फार्म से रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक क्यों जा रही है, वो क्यों नर्वस है इतना और एक्साइटेड क्यों है, उत्सुक क्यों है और थोड़ी डरी डरी सी क्यों है? जब वो सुन नहीं सकती है तो ऐसा कौन सा रीज़न है कि वो वाइब्रेशन को फील कर सकती है, मतलब वो बहरी है लेकिन वो हर चीज़ को फील कर सकती है, सुन सकती है, जितनी भी ध्वनियाँ होती है। तो आखिर ऐसा क्या हुआ है इसके साथ, कैसे ये बहरी हुई है, क्या ये बचपन से बहरी है कि या फिर बाद में बहरी हुई है, कैसे बहरी हुई, और ये इतना अ, किसी भी वाइब्रेशन को फील कैसे कर सकती है, आखिर ये कैसे ये वाइब्रेशन को फील करना सीखी है, ये सभी प्रश्न का जवाब इस वीडियो में ढूंढेंगे और जानेंगे। तो शुरू करते हैं इसके बचपन से कि आखिर ये बहरी कैसे हुई। तो ये कहानी हमें पीछे ले जाती है क्योंकि ये बचपन से बहरी नहीं होती है। तो ये बताती है कि आखिर ये बहरी कैसे हुई, क्या अचानक हुई है या धीरे-धीरे हुई है। तो ये कहानी कितना वापस ले जाती है जब इसकी उम्र आठ साल होती है। तो जब ये आठ साल की होती है तो वो इंतज़ार कर रही होती है पियानो बजाने के लिए। तो उसी समय उसकी माँ जो होती है इजेबल ग्लेनी, उसको पुकारती है Evelyn Glennie, Evelyn Glennie सो आ जाओ पियानो बजाने के लिए, लेकिन वो नहीं सुनती है और ना ही मूव करती है। तो it was first notice, ये पहली बार होता है जब उसकी माँ ये नोटिस करती है कि वो सुन नहीं सकती है, वो काफ़ी कम सुन रही है, ये पहली बार नोटिस किया जाता है। तो ये प्रश्न पूछता है कि किस उम्र में फर्स्ट टाइम नोटिस किया जाता है कि वो बहरी हो चुकी है, तो आठ साल की उम्र में। यह नोटिस कौन करता है, तो इजेबल ग्लेनी। इजेबल ग्लेनी कौन है, तो उसकी माँ। और आठ साल में इजेबल फर्स्ट नोटिस जो किया जाता है कि वो सुन नहीं सकती है, वो कौन करती है, तो उसकी माँ खुद नोटिस करती है। वो किसके इंतज़ार कर रही थी, तो पियानो बजाने के लिए कि उसकी माँ बुलाएगी और ये जाएगी और पियानो बजाने सीखेगी। लेकिन जब उसकी माँ बुलाती है तो वो नहीं सुनती है, तो उसकी माँ समझ जाती है कि ये सुन नहीं पा रही है। आगे कहानी समझते हैं। फिर ये कहानी बताई जाती है इलेवन ईयर्स ओल्ड, मतलब जिस समय Evelyn Glennie का उम्र ग्यारह साल का होता है, तो Evelyn Glennie आठ साल से ग्यारह साल तक मैनेज करती है कॉन्सियल, मतलब कि हाइड करने में, छुपाने में कि वो सुन नहीं सकती। उसका फ्रेंड, उसके रिलेशन जितने भी होते हैं वो लोग नहीं जान पाते कि Evelyn Glennie सुन नहीं सकती है या कम सुनती है। तो Evelyn Glennie ग्यारह साल तक वो छुपा कर रखती है कि वो सुन नहीं सकती है, और उसका जो डिफनेस है, जो उसका बहरापन है, वो धीरे-धीरे बढ़ता ही जाता है। ठीक है, तो वो अपने पेरेंट्स, अपने फ्रेंड्स से, अपने टीचर्स से ग्यारह साल तक वो क्या करती है, अपने बहरेपन को छुपा कर रखती है। लेकिन ग्यारह साल में के बाद क्या होने लगता है, वो जब धीरे धीरे उसका बहरापन बढ़ते जाता है तो उसका जो मार्क्स जो होता है, जो स्कूल में टेस्ट वगैरह एग्ज़ाम वगैरह देती थी, तो उसका मार्क्स जो होता था वो डिक्रीज करने लगता है, घटने लगता है। तब पता चलता है कि वो बिल्कुल बहरी हो चुकी है। उसका जो हेड मास्टर जो होता है वो उसे कहता है, उसके पेरेंट्स को बुलाता है और उसे कहता है कि इसे आप यहाँ से ले जाइए और एक स्पेशलिस्ट से चेक करवाइए कि इसके साथ प्रॉब्लम क्या होता है। तो उसकी माँ ले जाती है एक डॉक्टर के पास, एक स्पेशलिस्ट के पास। वो चेक करता है और वो कंफर्म करता है कि ये सुन नहीं सकती है। इसका जो नर्व्स जो है, जो तंत्रिका होता है, जो हमें सिग्नल भेजता है कि हमें कौन सी आवाज़ आ रही है, वो तंत्रिका डैमेज हो गया है, जिससे मस्तिष्क में कोई भी आवाज़ का सिग्नल जो मिलता है वो मस्तिष्क तक नहीं पहुंच पा रहा है। तो वो डॉक्टर एडवाइस देता है उसको कि इसको क्या करना चाहिए, तो इसे हेयरिंग एड्स फिट कर दीजिए, मतलब कान में सुनने वाला मशीन लगा दीजिए, एंड इसे एक ऐसा स्कूल में भेज दीजिए जो स्कूल बहरों का होता है, क्योंकि वहाँ यह बेहतर तरीके से पढ़ सकती है। लेकिन वो ऐसा करने के लिए तैयार नहीं होती, वो संघर्ष करने के लिए तैयार रहती है। मतलब कि वो वैसा स्कूल में नहीं जाती जहाँ पे बहरे होती है, वो हर तरह की संघर्ष का सामना करने के लिए तैयार होती है। She wanted to live a simple life and learn music. वो सिंपल जीवन जीना चाहती है, इसीलिए वो नहीं जाती और हेयरिंग एड्स नहीं लगाती ताकि उसका कोई मजाक उड़ा पाए। वो हर तरह का संघर्ष करना चाहती है, लेकिन वो ऐसा नहीं करना चाहती कि वो बहरे का स्कूल में जाकर पढ़े। तो वो सिंपल लाइफ जीना चाहती है क्योंकि वो उनके साथ नहीं रहना चाहती और म्यूजिक सीखना चाहती है। तो यहाँ सवाल ये उठता है, जब ये सुन नहीं सकती है तो ये म्यूजिक कैसे सीखेगी? क्या ये म्यूजिक सीखती है या कैसे सीखती है? इसकी पूरी जर्नी को आगे समझते हैं कि आखिर जब ये सुन नहीं सकती तो आखिर म्यूजिक सीखना कैसे, म्यूजिक कैसे सीखती है। और यहाँ तक बता दें कि ये हर अंत में हर तरह की म्यूजिक को बजा सकती है और सुन भी सकती है। इसे बहुत सारा अवार्ड भी दिया जाता है। तो जब इस ये सुन नहीं सकती है तो ये हर तरह की म्यूजिक को आखिर कैसे सुन लेती है। ये इसका मेहनत, इसका संघर्ष को देखेंगे कि आखिर ये कौन सा तरीका होता है जिससे ये सुनती है। तो एक दिन क्या होता है, किसी नो, वो नोटिस करती है किसी को साइलोन बजाते हुए, तो वो डिसाइड करती है कि वो साइलोन बजाना सीखेगी। लेकिन जब वो साइलोन बजाने के लिए जब साइलोन टीचर के पास या अदर टीचर पे के पास कोई भी म्यूजिक सीखने के लिए जाती है तो उसके टीचर उसे डिस्करेज करते हैं, उसके साहस को तोड़ते हैं कि जब तुम सुन नहीं सकती तो तुम म्यूजिक को नहीं सीख पाएगी, तुम नहीं बजा पाएगी। ऐसा वो लोग उनको उसको डिस्करेज करते हैं कि नहीं जाओ यहाँ से, हम तुम्हें म्यूजिक नहीं सिखाएंगे। सुन नहीं सकती है, लेकिन उन टीचरों का जो प्रताड़न था, जो उसे डांट कर भगाना था, उसको बात नहीं सुनना था, जिससे उसका जो साहस है वो धीरे-धीरे टूटता है, लेकिन वो हार मानने वाले में से नहीं है। तो उसके जुनून को देखकर एक परक्यूशनिस्ट था रहता है जिसको तालवादक कहते हैं, जो अल-, अलग तरह का ढोलक वगैरह बजाता है, जिसका नाम होता है फॉरवर्ड, रॉन फॉरबेस। तो वो जब Evelyn Glennie को देखता है कि इस तरह से उसके अंदर जुनून है तो उसके मदद करना चाहता है, और मदद करने के लिए वो क्या करता है कि बोलता है कि हम तुम्हें सिखाएंगे। इसके लिए वो दो बड़े-बड़े ड्रम्स लेता है, दो बड़े-बड़े ढोल लेता है, ठीक है, और उसे बजाता है और उसे कहता है कि don't listen through your eyes, इसे कानों से सुनने की कोशिश नहीं करो। मतलब इशारे से ही कहता है कि इसे तुम कानों से सुनने की कोशिश करो, क्योंकि कान से तुम सुन नहीं सकती है, तुम इसे किसी और तरह से सुनने की कोशिश करो, किसी और सेंस से। तो अब Evelyn Glennie, जो Evelyn Glennie को कहा जाता है, ठीक है, तो कि तुम इसे कान से ना सुनकर किसी और तरीके से सुनने की कोशिश करो। तो अचानक she could feel, वो क्या करती है, महसूस कर सकती है higher drums from the waist up, मतलब कि जो अधिक आवाज़ निकल रहा था एक ड्रम से, एक ढोल से, वो अपने कमर के ऊपरी हिस्से से सुनना शुरू कर देती है। और जो लोअर जो होता है, जो लो साउंड आ रहा था, उसे कमर के निचले हिस्से से सुनना शुरू करती है। फोरबेस है सो इसे रिपीट करता है, बार बार रिपीट करता है, ठीक है, और Evelyn Glennie भी इसे बार बार रिपीट करती है। और बहुत जल्द Evelyn Glennie जो है वो साउंड को और वाइब्रेशन को फील कर लेती है different parts of her body, मतलब अपने हिस्से के हर बॉडी, बॉडी के हर हिस्से से वो साउंड को और वाइब्रेशन को फील करने लगती है। लेकिन ये इतना आसान नहीं होता जितना यहाँ पे आप समझ रहे होंगे। ये बहुत एक्सरसाइज करती है, बार-बार अभ्यास करती है, यहाँ तक ये बोलती है कि जब ये म्यूजिक बजाने के लिए जब स्टेज पर चढ़ती है तो अपने पैरों से चप्पल को उतार देती थी ताकि ये अपने पैरों से भी म्यूजिक को फील कर सकती, मतलब पैर का जो तलवा होता है नीचे उससे भी ये म्यूजिक को फील कर सकती है। वो अपने स्किन के हर पार्ट से, अंगुली, पैर, हाथ, ठीक है, हर हिस्से से बॉडी के डिफरेंट पार्ट से अलग-अलग वाइब्रेशन को और अलग-अलग साउंड्स को फील करने के लिए ये सीखती है और इसके पीछे ये काफ़ी मेहनत और संघर्ष करती है। अब आगे कहानी जानते हैं। आगे कहानी है सिक्सटीन ईयर्स ओल्ड, जब इसकी उम्र सोलह साल का होता है तो वो म्यूजिक और बेहतर तरीके से सीखने के लिए United Kingdom with a youth orchestra में ये हिस्सा लेती है और कहती है, एक संगठन होता है यूथ ऑर्केस्ट्रा, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम का, वहाँ पे ये ज्वाइन हो जाती है और ये ऑर्केस्ट्रा में भी बजाती है और गाती है। सी सी ऑडिशंट वो अपना परफॉर्मेंस देती है रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में भी, मतलब पहले यूथ ऑर्केस्ट्रा में वो बजाती है, उसके बाद रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक जो लंदन में सबसे बड़ा म्यूजिक कंपनी है वहाँ पे जाती है और वहाँ पे अपना ऑडिशन देती है, इंटरव्यू देती है। और जब इंटरव्यू में इंटरव्यू ख़त्म होता है तो पता चलता है कि उसका स्कोर जो है वो सबसे हाईएस्ट मार्क्स प्राप्त हुआ है इंटरव्यू में, मतलब उतना मार्क्स कोई भी रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में प्राप्त नहीं कर पाया था जितना वो प्राप्त की थी। उसके बाद वो अलग-अलग तरह का अवार्ड प्राप्त करती है। सबसे पहले यूथ ऑर्केस्ट्रा में जाती है, गाती है और फिर रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में भी ये अपना पार्टिसिपेट करती है। उसके बाद ये धीरे-धीरे वहीं पे रुकती नहीं है, अवार्ड मिलता है, गाती है, अवार्ड मिलता है, लेकिन वहाँ पे वो रुकती नहीं है, वो सीखते जाती है और हज़ारों इंस्ट्रूमेंट वो बजाने के लिए सीख जाती है। हज़ारों इंस्ट्रूमेंट, एक दो इंस्ट्रूमेंट नहीं, हज़ारों इंस्ट्रूमेंट बजाने के लिए सीख जाती है। उन्नीस सौ इक्यानवे में वो उसको उपस्थित किया जाता है किसके द्वारा, रॉयल फिलहार्मोनिक सोसाइटीज का prestigious soloist of the award भी दिया जाता है, मतलब उसको एक अवार्ड दिया जाता है उन्नीस सौ इक्यानवे में, जो बहुत बड़ा अवार्ड होता है, ठीक है। और परक्यूनिस्ट जब इसका परफॉर्मेंस को देखता है एक बार जेम्स ब्लेड्स ने, ये भी एक परक्यूनिस्ट होता है यानी ताल वादक होता है, जब ये Evelyn Glennie को देखता है तो कहता है God may have taken her hearing, मतलब भगवान ने उसको सुनने की शक्ति को ले लिया है, but He has given her back something extraordinary, लेकिन उसको वापस में कुछ अद्भुत चमत्कारी चीज़ें वापस में दिया है, जिससे वो क्या हम लोग सुन सकते हैं बॉडी के किसी भी हिस्से से म्यूजिक क्या बज रही है, तो नहीं सुन सकते, लेकिन ये शक्ति Evelyn Glennie को मिली हुई है। तो ईश्वर ने उसे सुनने की शक्ति ले लिया है, लेकिन वापस में उसे कुछ अद्भुत चीज़ें भी दिया है। ये किसका कहना था? जेम्स ब्लेस्ट, जो एक परक्यूशनिस्ट ही था, ये Evelyn Glennie को देखकर कहता है। Evelyn Glennie फ्री में कंसर्ट प्रदर्शन करती है, कहाँ कहाँ पर फ्री में अपना, जैसे कि ऑर्केस्ट्रा में भी काम किए है, रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में भी गाई है। तो ये काफ़ी फेमस हो जाती है, इतना फेमस हो जाती है, इसे बहुत सारा अवार्ड भी मिलता है, लेकिन ये कभी भी अपने पर घमंड नहीं करती। जैसे होता है ना कि अगर कोई लड़की है जो फेमस हो जाती है तो हीरोइन जैसा प्रदर्शन वो करने लगती है, लेकिन ये हमेशा सिंपल लाइफ जी है, हमेशा सिंपल व्यवहार करती है। तो ये प्रिजन यानी जेल में भी अपना प्रदर्शन दी है फ्री में, और हॉस्पिटल्स में भी दिए। क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है कि कहाँ पे वो अपना फ्री कंसर्ट्स देती थी, तो प्रिजन्स और हॉस्पिटल में ही देती थी। She has given inspiration to the to those who are handicapped, मतलब उसके जीवन से अगर बता अगर कहा जाए तो इस कहानी का भी मैसेज है कि ये उन लोगों को बहुत इंस्पायर की है जो लोग हैंडीकैप्ड है यानी विकलांग है। उनका जैसे विकलांग होता है कि हम सुन नहीं सकते, हम बोल नहीं सकते, हम चल नहीं सकते, तो उनका जो मनोबल है वो टूट जाता है और उन्हें इस जीवन में जीने की इच्छा नहीं रहती कि क्या करेंगे जी के जब सुन नहीं सकते। तो उनके लिए ये एक इंस्पिरेशन है, एक सीख है, ठीक है। ये उससे इसके जीवन से यानी Evelyn Glennie के जीवन से सीख सकते हैं कि जो पीपुल से वो लोग क्या सीख सकते हैं, उन्हें देखकर सीख सकते हैं कि जब ये कर सकती है तो हम क्यों नहीं। मतलब कि अगर जब ये बहरी होकर इतना प्रैक्टिस, इतना मेहनत कर सकती है, हज़ारों इंस्ट्रूमेंट बना सकती है, इंस्ट्रूमेंट को बजा सकती है, गा सकती है, तो जब ये सुन नहीं सकती है और इतनी सारी म्यूजिक को ये फील कर सकती है, तो हम इससे थोड़ा बेहतर ही हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो ये उन विकलांगों को काफ़ी इंस्पायर करती है, ठीक है। इनके जीवन से उन विकलांगों को काफ़ी सीखने को मिलता है कि जब ये मेहनत करके इस मुकाम तक पहुंच सकती है तो हम भी पहुंच सकते हैं। ये कहानी थी Evelyn Glennie को, Evelyn Glennie की, जो एक बहरी लड़की थी। ये उसका पूरा जर्नी था कि वह कैसे धीरे धीरे बहरी होती गई और वो कैसे म्यूजिक को सीखी, कैसे एक बहुत हाई मुकाम तक ये पहुंची। तो उम्मीद करते हैं ये कहानी आपको समझ में आया होगा। इससे संबंधित जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं, कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसमें मिल जाएगा। तो उसमें जाकर आप देख सकते हैं कि कहानी को आपको कितना याद रहा है और कितना जानते हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।